Hello everyone, welcome again in learn with dritiman. बच्चों आज हम करने जा रहे हैं Class-10 का चैप्टर 13, जिसमें हम ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम का फर्स्ट पार्ट हम कर चुके हैं। 23 क्वेश्चंस हमारे हो चुके हैं और आज हम बात करेंगे किसके बारे में, नेशनल वाटरवेज के बारे में। नेशनल वाटरवेज के बारे में बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं है, लेकिन फैक्ट्स काफ़ी क्रिटिकल हैं, तो आपको याद करने में थोड़ी दिक्कत होगी, लेकिन इन्हीं से आपको नंबर भी मिलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। वर्तमान में भारत में कितना लंबा आंतरिक जलमार्ग में नौकायन किया जाता है? वर्तमान में जो भारत में कितना लंबा आंतरिक जलमार्ग में नौकायन किया जाता है, कितना है? ये 14,500 किलोमीटर है। कितना है? 14,500 किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के कुल परिवहन में जल परिवहन की कितनी भागीदारी है? भारत में जो टोटल परिवहन होता है उसमें जल परिवहन की कितनी भागीदारी है? तो आपका जल परिवहन मात्र 1% ही वहन कर पाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जलमार्गों के निर्माण हेतु अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण की स्थापना कब की गई थी? ये क्वेश्चन आ चुका है, तो याद रखिएगा, जलमार्गों के निर्माण हेतु अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण की स्थापना कब की गई थी? ये आपकी 1986 में की गई थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, पत्तनों को कितने प्रकार में वर्गीकृत किया गया है? पत्तनों को कितने प्रकार में वर्गीकृत किया गया है? कितने प्रकार में वर्गीकृत किया गया है? तीन प्रकार से। कौन कौन से? औद्योगिक, वाणिज्यिक और विस्तृत। कौन कौन से हैं? औद्योगिक, वाणिज्यिक और विस्तृत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अवस्थिति के आधार पर पत्तनों को कितने प्रकार में वर्गीकृत किया गया है? अवस्थिति के मतलब जो स्थिति है उसकी, उसके आधार पर पत्तनों को कितने प्रकार में वर्गीकृत किया गया है? तो कितने प्रकार में है? अंतर्देशीय पत्तन और बाह्य पत्तन। ठीक है, अंतर्देशीय पत्तन और बाह्य पत्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन, कार्यकलापों के आधार पर पत्तनों को कितने प्रकार हैं? कार्यकलापों के आधार पर अगर उनको वर्गीकृत या डिफ्रेंशिएट किया जाए तो कितने प्रकार हैं उसके? तो ये आपके तेल पतन, आपको इनके नाम से ही पता चल रहा होगा कि किस काम आते हैं। मार्ग और विश्राम पतन, पैकेट स्टेशन या फेरी पतन भी जिसे कहते हैं, आंत्रपो पतन और नौसेना पतन, ये सभी क्या हैं? ये कार्यकलाप के आधार पर पतनों के वर्गीकरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, फेरी पतन का उपयोग किस प्रकार के क्रियाकलाप के लिए किया जाता है? फेरी पतन का उपयोग किस प्रकार के क्रियाकलाप के लिए किया किया जाता है? तो मतलब फेरी पतन है उसमें क्या काम किया जाता है? तो फेरी पतन जो होते हैं छोटी दूरियों को तय करने में और डाक और यात्री सेवा हेतु उपयोग किए जाते हैं। ठीक है, तो फेरी पतन का आपसे पूछा भी जा सकता है ये क्वेश्चन, ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। छोटी दूरियों का तय करने में फेरी पतन का यूज किया जाता है, दूसरा डाक और यात्री सेवा के लिए भी फेरी पतन का उपयोग किया जाता है। डाक सेवा के लिए अगर आपसे स्पेशली पूछा जाए तो फेरी पतन का आपको नाम लेना है, ये प्रायोरिटी पे देना है आपको। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, आंत्रपो पतन का उपयोग किस प्रकार के क्रियाकलाप के लिए किया जाता है? यानी आंत्रपो टाइप का जो पतन है उसमें किस प्रकार का काम किया जाता है? तो निर्यात या एकत्रण हेतु वस्तुओं के संग्रहण के लिए। यहाँ पर यहाँ पे क्या होता है, जैसे थोक मार्केट में कोई चीज निकालनी है तो वहां पर जो मटेरियल जो आता है उसको सबको वहां पर इकट्ठा करने में यूज किया जाता है। तो यहाँ पर क्या संग्रहण का काम किया जाता है वस्तुओं के। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, कांडला बंदरगाह कहाँ पर स्थित है? कांडला बंदरगाह आपको पता है ये काफी इंपॉर्टेंट है राजस्थान के लिए भी। तो कांडला बंदरगाह कहाँ है? कच्छ की खाड़ी यानी गुजरात में, और ये हमारे राजस्थान के काफी करीब भी है। तो कच्छ की खाड़ी में गुजरात के अंदर कांडला बंदरगाह है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अरब सागर में स्थित जेएलएन या नहावा शेवा पोर्ट जिसे हम कहते हैं, जेएलएन जवाहरलाल नेहरू जो पोर्ट है आपका, जिसको आप नहावा शेवा पोर्ट भी कहा जाता है। इसी तरह न्यू मैंगलोर है और कोची बंदरगाह है, ये सब हैं किन राज्यों के तट पर स्थित हैं? ये जो तीनों बंदरगाह हैं वो किन राज्यों के तट पर स्थित हैं? तो ये तीनों एक बात यह है कि ये अरब सागर में स्थित है। अरब सागर में स्थित जेएलएन, न्यू मंगलोर और कोची, यानी इसका मतलब क्या है, ये तीनों की तीनों अरब सागर के अंदर स्थित हैं। और एक किस राज्य के निकट है? महाराष्ट्र के निकट जेएलएन है, कर्नाटक के निकट न्यू मंगलोर है और केरल कोची, केरल के निकट कोची बंदरगाह है। तो आपको ये याद रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, गोवा में स्थित मरमू गोवा बंदरगाह किस नदी से संबद्ध है? गोवा में स्थित मरमू गोवा बंदरगाह जो है वो किस नदी से संबंध है? तो ये आपका जुआरी नदी से संबंधित है। देखो टोटल मिला के हमारे जो RBSE की बुक्स हैं, जिस बुक्स में हमारे पेपर्स आने की संभावना है वो है, उसमें टोटल बारह मेजर बंदरगाह दिए गए हुए, ठीक है। कुछ टाइम पहले उसकी संख्या तेरह हुई थी और एट प्रेजेंटली चौदह चल रही है, लेकिन आपको ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, इंपॉर्टेंट नहीं रखता है। क्यों नहीं रखता है? क्योंकि ये change day by day change हो रहा है, इस वजह से तो इस टाइप के क्वेश्चन आपको नहीं पूछे जाएंगे। तो लेकिन मरमू गोवा है, ये बहुत लेटेस्ट है, तो इस चीज को आप याद रखिएगा कि मरमू गोवा जो बंदरगाह है वो किस नदी से संबंधित है? जुआरी नदी से संबंधित है। ओके, यानी ये कहाँ पे है? जुआरी नदी के पास। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे बड़ा कंप्यूटराइज्ड बंदरगाह कौन सा है? सबसे बड़ा जो कंप्यूटराइज्ड बंदरगाह है वो कौन सा है? तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं जेएलएन है ना, जवाहरलाल नेहरू जो एयरपोर्ट है, सॉरी पोर्ट है आपका, वो आपका सबसे बड़ा कंप्यूटराइज्ड बंदरगाह है आज के टाइम में। Okay, next question, Nhava Sheva port जिसको आप जेएलएन भी बोल रहे हो, जे न्हावा शेवा पोर्ट को अन्य किस नाम से जाना जाता है? जेएलएन की फुल फॉर्म क्या है? Jawaharlal Nehru port, JLN, Jawaharlal Nehru port. Jawaharlal Nehru port को जेएलएन भी बोलते हैं शॉर्ट में, और इसी का नाम है नहावा सेवा पोर्ट। ओके, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एन्नोर पोर्ट को अन्य किस नाम से जाना जाता है? एन्नोर पोर्ट जो है आपका वो अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो ये आपका कामराज पोर्ट के नाम से जाना जाता है। ये क्वेश्चन अभी हाल ही किसी एग्जाम में आया था, तो इस चीज को आपको याद रखना है। इस टाइप के क्वेश्चन आपको रिपीट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एन्नोर पोर्ट कहाँ स्थित है? एन्नोर पोर्ट जो है वो कहाँ पे है? तो एन्नोर पोर्ट जो है आपका कोरोमंडल तट में है, ठीक है। एन्नोर पोर्ट कहाँ है? एन आपके कोरोमंडल तट पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सबसे पुराना बंदरगाह कौन सा है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। भारत का सबसे पुराना बंदरगाह कौन सा है? तो ये आपका चेन्नई पोर्ट या मद्रास पोर्ट भी इसको लोग बोलते हैं। बाकी आजकल इसको चेन्नई पोर्ट के नाम से ही जाना जाता है, लेकिन मद्रास पोर्ट के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो इसमें से कोई भी नाम आए तो आपको कहाँ क्या लिखना है? भारत का जो सबसे पुराना बंदरगाह है वो कौन सा है? Chennai port. Next question, Tuticorin बंदरगाह किस राज्य के तटीय क्षेत्र में स्थित है? तूतीकोरिन बंदरगाह जो का मेजर पोर्ट्स में से है वो किस राज्य के तटीय क्षेत्र में स्थित है? ये तमिलनाडु के तटीय क्षेत्र में। आपको ये याद रखना है कि जितने भी बंदरगाहों के बारे में बात करें ये सारे के सारे मेजर पोर्ट्स हैं। Okay, next question, Visakhapatnam port, Haldia port और पारादीप पोर्ट कहाँ स्थित हैं? विशाखापत्तनम पोर्ट, हल्दिया पोर्ट और पारादीप पोर्ट कहाँ पर स्थित है? तो ये आपकी बंगाल की खाड़ी में है ये सारे। एक बात तो ये ये सारे के सारे कहाँ पे हैं? बंगाल की खाड़ी में। और दूसरा आंध्र प्रदेश के पास में विशाखापट्टनम है। उसी तरह हल्दिया जो है वो कोलकाता में है और पारादीप पोर्ट कहाँ पे? उड़ीसा के तट पे स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, किस पोर्ट को भारत का तेरहवां मुख्य बंदरगाह घोषित किया गया है? यानी thirteen major port, thirteen major port. आपकी RBSE में ट्वेल्व ही लिखा है, लेकिन ये किसके बारे में पूछ रहा है? तेरहवें बंदरगाह के बारे में पूछ रहा है। तेरहवां बंदरगाह कौन सा है? इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं आपको बताता हूँ। एक जून 2010 को पोर्ट ब्लेयर बंदरगाह अंडमान निकोबार द्वीप समूह पे जो स्थित है उसको इन्होंने तेरहवां मुख्य बंदरगाह घोषित किया है भारत सरकार ने। एक जून 2010 को पोर्ट ब्लेयर बंदरगाह जो है, ठीक है, जो अंडमान निकोबार पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर दक्षिण पथ किन देशों से संबंध है? उत्तर दक्षिण पथ जो है वो किन देशों से संबंध है? तो ये आपको उत्तर दक्षिण जो है भारत, रूस और ईरान, इन तीनों को जोड़ने में यूज किया गया है। और 12 सितंबर 2000 में सेंट पीटर्सबर्ग के एक सम्मेलन में इसकी घोषणा हुई थी। ठीक है, तो ये इंटरनेशनल मैटर है, तो इस चीज को आपको याद रखना है। उत्तर दक्षिण पथ जो रेलवे जो सॉरी उत्तर दक्षिण जो जलीय पथ है वो किन देशों से संबंध है? भारत, रूस और ईरान से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, सागरमाला परियोजना 2015 का मुख्य उद्देश्य क्या था? सागरमाला जो परियोजना 2015 में थी उसका मुख्य उद्देश्य क्या है? तो उसका मुख्य उद्देश्य है बंदरगाहों का विकास। इन बंदरगाहों को आपस में जोड़ने के लिए एक मतलब एक बहुत विस्तृत तौर पे इंटरनेशनल आधार पर इसको जोड़ने का प्रयास किया गया है। उनका विकास करने के लिए इस परियोजना का स्टार्टिंग की गई है 2015 में। तो ये सागरमाला परियोजना किससे संबंधित है? बंदरगाह विकास से संबंधित है। इस चीज को आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, भारत सरकार द्वारा कौन से छह मेगापोर्ट बनाने की योजना बनाई गई है? भारत सरकार द्वारा कौन से छह मेगापोर्ट बनाने की योजना बनाई गई है? तो छह मेगापोर्ट कौन कौन से हैं? सागरदीप जो पश्चिम बंगाल में बनने की बात है, पारादीप बाहरी हार्बर, पारादीप जो बाहरी हार्बर है ओडिशा में बनाने की है, सिरखजी आपका तमिलनाडु में, इनायम तमिलनाडु में, बेलिकेरी तमिलनाडु में और वधावन भी तमिलनाडु में। यानी इसमें से चार जो हैं वो केवल तमिलनाडु में है, एक ओडिशा के अंदर है और एक पश्चिम बंगाल के अंदर है। ठीक है, तो ये आपको याद रहेंगे। इसी के साथ आपका ये वीडियो समाप्त होता है। इस वीडियो का है ये लास्ट क्वेश्चन और इसके साथ एक टेबल और जो इम्पोर्टेंट है वो हम और देख लेते हैं। इसमें राष्ट्रीय जलमार्ग हैं, जलमार्ग नंबर एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। इसमें इनका प्रारंभिक स्थल है, जैसे कि जलमार्ग जो राष्ट्रीय जलमार्ग एक है वो इलाहाबाद से स्टार्ट होता है और समापन कहाँ है, हल्दिया तक, यानी इलाहाबाद से हल्दिया तक है। कुल लंबाई इसकी 1620 किलोमीटर है। मुख्य मार्ग क्षेत्र में जो जो आते हैं, पटना आता है इसके रास्ते में और फरक्का भी आता है। संबंधित जल स्रोत कौन सा है, गंगा, भागीरथी और हुगली नदियां हैं जिनके आधार पर बना है। इसी तरीके से ही जो हमारे पास छह राष्ट्रीय जल मार्ग हैं उनके बारे में मैंने यहाँ पर डिटेल दी है। इस टेबल को आप अच्छे से याद कर लीजिएगा क्योंकि इनसे अलग-अलग तरीके से क्वेश्चन उठकर आते हैं। तो मैंने इस पे क्वेश्चंस नहीं बनाए हैं, डायरेक्टली आपको टेबल प्रोवाइड कराई है। तो आई होप सो कि आप अच्छे से याद करेंगे। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।